इसका कोशन सेकिंड है राइट फर्स्ट फाइव मुल्टिपल्स ओफ फाइव तो देखो फाइव के टेबल में आता है फाइव वन दा फाइव फाइव टू दा तैन फाइव थ्री दा फिफ्टीन फाइव फॉर दा ट्वन्टी फाइव दा ट्वन्टी फाइव फाइव सिक्स दा थर्टी फाइव सेवन दा ट्वन्टी फाइव तो बच्चो ये जो नंबल्स मैंने लिखे हैं यहाँ पे पांच के पहाड़े में आने वाले, 5 के टेबल में आने वाले, 5, 10, 15, 20, 25 ये 5 के पहाड़े में आते हैं, 5 से multiply होकर आते हैं इसलिए इन numbers को कहा जाता है, multiples किस के multiples, 5 के, क्योंकि 5 के टेबल में आ रहा है, इसलिए यह सारे 5 के multiples होंगे हम से पूछा गया, right, first 5 multiples, तो आप लिखो, first 5 multiples of 5 are कौन कौन से होंगे, पहले 5 multiples, तो पहले 5 लिख दो, 1, 2, 3, 4, 5 यहां तक, यह multiples है, 5, 10, 15, 20, 25, ठीक है बचो, क्या किया, 5 का पहाड़ा लिखा पहले 5 multiples, यानि पहले 5 numbers, देख लिए कौन कौन से होता है, 5 के पहाड़े में, इन ही को कहते हैं, इसके first 5 multiples first 7 multiples होते तो, first 7 numbers देख लिए, first 4 multiples होते तो, first 4 numbers देख लिए इन ही को multiples कहा जाता है, देखो, 5 भी 5 का multiple है, 10 भी 5 का multiple है, 15 भी 5 का multiple है 20, 25 भी 5 का multiple है, यह सारे के सारे जो हैं, यह सारे जो हैं, यह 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 सारे जो हैं, यह 5 के multiples हैं यह तो बहुत असान काम है, सिरफ आपको टेबल आना चाहिए, इसी हिसाब से इसका बी पार्ट है एट, एट यानि, राइट first five multiples of eight, तो आपने eight का टेबल यहां लिख लेना है, उसके बाद, first five multiples eight के लिख देने है, लेकिन उससे पहले यह लाइन लिखने है, first five multiples of eight are, eight के सार multiples, ऐसी इसी भाग है 9 तो 9 का table side में लिखेगा, उसके बाद first 5 multiples of 9 आप लिख दीजेगा ये तो बहुत असान काम है उमीद है कि आप इसे समझ कर अच्छे से करेंगे Thank you झाल